हलो एवरिवान, वेलकम टू रीटर अरूरा रेसिपीस चैनल, आज हम बनाने जा रहे हैं मैंगो कुलफी वो भी सिर्फ पांच मिनिट में तयार होगी, बिना गैस जलाए, बिना कॉर्ण फ्लार या ब्रेड एड किये, बार बार मिक्सी में चान करने की बिल्कुल जुरूरत नहीं है, फिर भी आप देखेंगे कि ये कुलफी कितनी जादा क्रीमी और टेस्टी बनेगी, तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं, मैंगो कुलफी बनाने के लिए हमने एक बड़े साइस का आम लिया है, वेट में ये 300 ग्राम है, ये अच्छे से पका हुआ होना च इसको छोटी टुकडों में काट लेंगे, और अब हम इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे, और इसका प्योरी बना लेंगे, हम इसमें पानी या दूद बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, अब हम इसे दो से तीन बार चर्ण करते हुए इसका बिल्कुल प्योरी बना लें और यह देखे यह puree हमने तयार कर ली है इसमें चांक्स बिल्कुल भी नहीं है अब हम इसमें दालेंगे अमूल की फ्रेश क्रीम यह अमूल का छोटा पाक है टेट्ररा पैक 250 ml का हम इसे अच्छे से शेक करेंगे और यह पूरी क्रीम हम इसमें डाल देंगे मैंगो प्यूरे म इससे यह बहुत अच्छा क्रीमी टेस्ट आएगा इसमें अब हम इसमें डालेंगे पांच बड़े चमच कंडेंस मिल्क यह घर का बना हुआ कंडेंस मिल्क है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हूं आप चेक कर सकते हैं अगर आपके पास यह ना हो तो आप इसकी जगा पाउडर शुगर भी डाल सकते हैं अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चमच मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर ऑप्शनल है अगर आपके पास ना हो तो आप इससे स्केप भी कर सकते हैं साथ ही डालेंगे एक चुटकी नमक जैसा कि हम सभी जानते हैं क हम वापिस grinder jar को बंद करेंगे और इसको एक से दो बार चान कर लेंगे ताकि सब कुछ अच्छे से mix हो जाएगा और ये देखिए ये हमारा कुलफी का base बन करके तयार है बिकुल अगर आम कम मीठा है तो आप इसमें थोड़ा सा condensed milk या मीठा और डाल सकते हैं अब हम ये कुलफी मोल ले लेंगे इसमें हम ये mixture डाल देंगे इसको हम foil paper से cover कर देंगे ताकि इसमें ice crystals ना बने knife से उपर से थोड़ा सा cut लगाएंगे और इसमें ice cream stick डाल देंगे और अब हमने इनको short glasses में रख दिया है ताकि ये गिरे ना और अब हम इने freezer में रख देंगे 6-7 घंटे के लिए या तकरीबन पूरी रात के लिए और जो बाकी बचा हूँ mixture है वो मैं इने ice cream molds में डाल रही हूँ आप चाहें तो इसे ice tray में डाल सकते हैं, short glasses में बना सकते हैं या फिर disposable cups आते हैं उसमें भी बना सकते हो या simply airtight box में आप इसे डाल लिए और freezer में जमा दीजे अब हम इन सब को freezer में रख देंगे तकरीबन 6-7 घंटे के लिए या पूरी रात के लिए और ये हम लेंगे Oreo cookies थोड़े से 6-7 बिस्किस लेंगे क्रीम वाले हैं ये और इने grinder चार में डाल कर हम इनका बिल्कुल powder बना लेंगे ये देखिए हमने इनका powder बना लिया है अब हम इनसे एक प्लेट में transfer कर देंगे और थोड़ा सा ऐसे फैला लेंगे इसे और ये हमारी mango कुलफी अच्छे से जम चुकी है बहुत ही बढ़िया से क्योंकि हमने इसे पूरी रात फ्रिजर में रखा था आप हम इसे कुछ सेकेंड्स के लिए पानी की ग्लास में रखेंगे पानी बिल्कुल ताजा है और इसकी स्टिक को थोड़ा सा और ये कुकीज का जो हमने पाउडर बनाया था या क्रम बनाया था वो डाल देंगे इससे इसका टेस्ट भी और इसका टेक्स्चर बहुत ही बढ़िया और टेस्टी हो जाएगा ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है मुझे तो अभी खाने का दिल कर रहा है तो आप इस रेसिपी को अपने घर में जरूर ट्राइ करें और अपने अनुभव हमारे साथ जरूर शेयर करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती हैं तो हमारे चैनल रीट्या रोला रेसिपीज को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए और पास ही लगे बैल आइकन पर जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें